आज की वीडियो बहुत खूबसूरत होने वाली है। इसे देखकर हमारे सत्तर के ज़माने के दर्शक उन सुनहरी यादों में सफ़र करने लगेंगे जिनका अंत आज से तीस साल पहले हो चुका था। हमारे कुछ दर्शक ऐसे भी हैं जिनके आंखों से खुशी के आंसू गिरने लगेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए याद करते हैं murphy munna को। मेरे जैसी लड़की जो 90s के ज़माने में पैदा हुई है, अगर murphy munna को लेकर बात करेगी तो ये जायज़ सी बात है कि ये कहानी आपके दिल के बहुत नज़दीक है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अनामिका और स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसे कहते हैं biography and real life story. हमारे चैनल की एक मुहिम है जिसे हम Yaadon Ke Safar Mein कहते हैं। इस सीरीज़ में हम ऐसे विषय पर बात करते हैं जो काल के पर्दे के पीछे छिपा हो। हमारे चैनल में ऐसे भी दर्शक हैं जो प्रतिदिन हमारे वीडियो देखते हैं पर वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसे लोगों से मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि आपका साथ हमारे लिए बहुत मायने रखता है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल बढ़ाएं। आपको याद दिलाने से पहले ये जान लो कि हमें murphy munna की याद कैसे आई। खैर, असलियत ये है कि हमारी माताजी मोबाइल पर न्यूज़ पढ़ रही थी। अचानक से उनकी नज़रों के सामने खूबसूरत आंखें और छोटी सी उंगली अपने होंठ के नज़दीक लाए हुए एक बच्चे की फ़ोटो सामने आई। तुरंत ही उन्होंने मुझे वो फ़ोटो दिखाया और बोली कि हमारे ज़माने की कुछ यादें इस बच्चे से जुड़ी हुई है, जिसे Murphy boy, Murphy girl, Murphy बच्चा, murphy munna ऐसे तमाम नाम मिले थे। फिर हमने murphy munna को लेकर जांच पड़ताल की। इस छानबीन में हमने देखा कि हमें तो सत्तर के ज़माने में जाने की ज़रूरत ही नहीं। इस murphy munna के क्रेज़ का पता लगाने के लिए 2012 की burphy फिल्म ही काफ़ी है। वैसे तो ये फिल्म हमने 2012 में ही देख ली थी, पर उस वक्त murphy munna के लिए हमारे दिमाग की ट्यूब जली ही नहीं। पर हमारे दिमाग में ये भी सवाल था कि आखिर कौन है murphy munna? क्या वो महज एक तस्वीर या पेंटिंग है या फिर रियल लाइफ पर्सनालिटी? छानबीन में हमने पाया कि एक बच्चा हुआ करता था जिसकी ये तस्वीर थी। Murphy इस ब्रिटिश कंपनी ने इस बच्चे की फोटो को इतने ज़्यादा स्तर पर चर्चित बनाया था कि हमेशा हमेशा के लिए लोगों के दिल और दिमाग पर Murphy Radio की छाप लग गई। क्योंकि वो दौर था एफएम radio का और फिलिप्स और बोस जैसी कंपनी फिल्म सितारों को लेकर एडवर्टाइजमेंट किया करती थी। चालू फिल्म में हीरो या हीरोइन ऐसी ही किसी बड़ी कंपनी के प्रोडक्ट्स का प्रचार कर देते थे।
पर Murphy Radio का प्रचार किसी बड़े सितारे ने नहीं, बल्कि Kagyur tulku Rinpoche ने किया था। उस वक्त कग्यूर तीन साल के थे। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि वे तीन साल के थे। Murphy Radio के प्रचार के लिए कंपनी ने किसी बच्ची को चुना था, पर अचानक से उसकी मृत्यु हो गई और उन्हें मौका मिल गया। Murphy Radio पर उनकी तस्वीर लगने के बाद मनाली का हर एक इंसान कग्यूर को पहचानने लगा था, क्योंकि मनाली में ही वे रहते थे। कग्यूर का मासूम चेहरा तो Murphy Radio ने इस्तेमाल तो कर लिया, पर इसे घर घर तक पहुंचने में भी ज्यादा वक्त नहीं लगा। आगे चलकर कंपनी ने amber kumar के आवाज में एडवर्टाइजमेंट भी किया, जिसके बोल कुछ इस तरह थे। Murphy घर घर की रौनक, तरह तरह के Murphy Radio ला देते हैं घर में जान। इस विज्ञापन को एफएम radio पर चलाया जाता था, पर इसके साथ ही प्रिंट मीडिया में भी Murphy Radio की धूम मच गई, जब शर्मिला टैगोर ने भी Murphy Radio का खूब प्रचार किया। सही मायने में इसी के कारण Murphy मुन्ने का चेहरा बहुत बड़ी मात्रा में चर्चित हुआ। उस वक्त सिर्फ अमीरों के घर टीवी हुआ करता था। ऐसे में Murphy मुन्ने के कारण Murphy Radio वाला बॉक्स सामान्य घर की पहचान बन गया। उस वक्त radio खरीदने के लिए आवेदन देना पड़ता था। अस्सी के ज़माने में डेढ़ सौ रुपये लगाकर पहले लाइसेंस लेना पड़ता था, फिर Murphy मुन्ना घर आता था। radio सेट लकड़ी के बक्से से बनाया जाता था और बक्से पर Murphy मुन्ना की तस्वीर होती थी। radio चालू करने पर Vividh Bharati, radio Ceylon, Akashvani, BBC, All India Radio, Binaca Geetmala, ऐसे तमाम मनोरंजन और न्यूज़ का खजाना सामने आता था। ना कोई सनसनी और ना ही कोई बकवास की ब्रेकिंग न्यूज़, बस खुशी से जीवन जीने के लिए कुछ शब्द, गीत, कहानियां और बातें। ये सभी चीजें Murphy मुन्ना वाले radio के बक्से से बाहर निकली थी। वाह, कितना खूबसूरत जमाना था वो। 90s के बच्चों के लिए इंटरनेट की दुनिया बेचैन कर देती है, पर बिना इंटरनेट का साठ और सत्तर का दशक बेहतरीन यादों से रोशन हुआ करता था। Murphy मुन्ना वाले इस radio का क्रेज इतना ज्यादा था कि लोग इस बक्से को लेकर सफर करते थे। मतलब आप सोच सकते हो कि आज लोग मोबाइल लेकर यहाँ वहाँ घूमते हैं, और वो ज़माना ऐसा था तब इतने बड़े साइज का बक्सा हाथ में यूं पकड़कर लोग सड़कों पर गुजरते हुए दिखाई देते थे। यही नहीं, जब क्रिकेट का आनंद लेना हो तो बस उस बक्से को कंधे पर लेकर कानों के नज़दीक लाया जाता था। इससे हम ये जान सकते हैं कि उस वक्त क्रिकेट कमेंट्री का हर एक बोल कितना मायने रखता होगा।
Radio की दुनिया Murphy वाले मुन्ने ने मशहूर तो किया ही, पर आगे चलकर ये बच्चा बड़ा हुआ और प्रसिद्ध अभिनेत्री मंदाकिनी से शादी भी की। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Murphy munna एक ज़माने में सन्यासी भी थे। लगभग 20 साल तक वे भगवान बुद्ध के सिखाए हुए मार्ग पर चलते रहे। फिर 1990 के ज़माने में उन्होंने मंदाकिनी से शादी की। Murphy munna उर्फ Dr. Kagyur tulku Rinpoche बताते हैं कि जब वे किसी को Murphy munna की यादें बताते हैं तो लोग चौंक जाते हैं कि वे खुद Murphy munna हैं। Murphy munna की कहानी जानकर मुझे ऐसा लगता है कि काश मेरा भी जन्म 60 के ज़माने में होता तो मैं उस पल को जी सकती थी। पर बाद में ये भी ख्याल आता है कि अनामिका उर्फ मेरे अलावा ये बातें आज के ज़माने में आपको कौन बताता।
Murphy घर भर की रौनक, Murphy घर भर की शान, तरह तरह की Murphy Radio ला देते हैं घर में जान। Murphy घर भर की रौनक, Murphy घर भर की शान, तरह तरह की Murphy Radio ला देते हैं घर में जान। Murphy घर भर की रौनक, Murphy घर भर की शान।
तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।